हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके Samsung के फ़ोन में जब कोई कॉल आ रहा है तो आपका जो फ़ोन है वो नहीं बता रहा कि किसका कॉल आ रहा है, यानी कि read caller name allowed Samsung phone में काम नहीं कर रहा। तो सेटिंग हम क्या करें, कैसे ठीक करें, आइए जानते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले डायलर पैड में जाना है, ऊपर तीन डॉट मिलती है, इस पे जाना है, आपको मिलेगा सेटिंग्स, इस पे आना है। यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको मिलेगा यहाँ पे जैसे कि आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल्स, इस पे आइए, आपको मिलेगा रीड Caller Name अलाउड। आपको इसे चालू करना है और इस पर टच करना है। और यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन हैं, एक है ब्लूटूथ के लिए और एक है ऑलवेज़। तो शायद आपका पहले से ब्लूटूथ सेट हो रखा होगा, आपको ऑलवेज़ कर देना है और फिर यहाँ पे जो Caller Name है वो आपको अलाउड करके बताएगा। पर इसके साथ एक एक और दिक्कत है, यहाँ पे ऑलवेज़ हम सेट कर देंगे तो हमेशा काम करेगा, चाहे हमारे फ़ोन में ब्लूटूथ कनेक्ट हो या ना हो, पर एक बार बताता है। मेरे फ़ोन में तो सिर्फ एक बार ही बताता है, यानी एक बार ही नाम बोलेगा, अगर नंबर है तो नंबर बोलेगा, उसके बाद वो दोबारा नहीं बोलता या बहुत ज़्यादा देर लग जाती है। तो शायद आप समझ गए होंगे, आपको ऑलवेज पे सेट करना है। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।